जोहार झारखंड, नमस्कार इंडिया, live indian guard से मैं केतकी। झारखंड तो बना, लेकिन झारखंडियों को जो हक चाहिए था वो नहीं मिला। आंदोलन की राह पकड़ी आंदोलनकारियों ने। साल दर साल जवानी की उम्र में पहुंच चुका झारखंड, लेकिन फिर भी जवान अब भी संघर्ष को मजबूर हैं। कहानी वही पुरानी है, साठ चालीस अब भी जिंदा है। कैसे इसे बदला जाए, कैसे इसे हटाया जाए, एक के बाद एक रन में रणनीति बदली जा रही है। मेरे पीछे युवा दिख रहे हैं आपको। आज एक बैठक का आयोजन किया गया जेएसएसयू द्वारा, झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन। जो झारखंड से नहीं है उनको बता दूं, साठ चालीस जो है वो एक कॉन्सेप्ट है, niyojanniti का कॉन्सेप्ट है जो झारखंड में है, लाने की प्रक्रिया हो चुकी है, जमीन पर बार-बार उतारा जा रहा है, लेकिन युवा है रोक दे रहे हैं। तो बात वही उठती है कि वैसे नियम नीति और सिद्धांत बनकर ही क्या करेंगे जब लोगों का भला ही नहीं होगा। और आज संघर्ष की एक और नई सीढ़ी, नई रणनीति की शुरुआत है। गोल्फ ग्राउंड में इस वक्त मैं हूँ, dhanbad के गोल्फ ग्राउंड में। और आगे क्या तैयारी है, आगे जो है मोर्चा संभालने वाले युवा कैसे घेरेंगे सरकार को और कैसे लाएंगे सरकार को घुटनों के बल पर, तैयारियों का जायजा लेने के लिए live indian guard की टीम पहुंच चुकी है। आइए बात करते हैं नेतृत्वकर्ताओं से। सबसे पहले बात करूंगी कुश महतो से।
जी।
इतने दिनों का संघर्ष, पहले तो ये बताइए तबीयत बिगड़ी आपकी और वो तबीयत बिगड़ी झारखंड ने देखा, अब क्या लगता है कुछ बदला उसके बाद?
देखिए, जहाँ की आप तबीयत का बात कर रहे हैं तो इससे बड़ा बड़ा कुर्बानी हम लोग का पूर्वज दे चुके हैं, तो हम लोग को ये छोटी छोटी हम लोग का बहुत ही तुच्छ लगता है हमको कि ये हम झारखंड के लिए करते हैं, तो हम लोग की माने ये हम लोग को खुशी की बात होती है कि अपने छात्र के लिए, अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, तो हमें इसे कोई हम लोग को दिक्कत नहीं है। इसके लिए हमें अगर और भी ज़्यादा हम लोग को परेशानी झेलना पड़े तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अपना झारखंड के लिए लड़ रही है, हमें गर्व है।
ठीक है, आज एक मीटिंग हुई, मीटिंग का तो पहले ही नोटिस था ही, जगह जगह मीटिंग्स हो रही हैं धन, dhanbad को ही क्या कहें, हर जिले में लगभग लगभग। तो पहले तो ये बताइए मीटिंग में डिसीजंस क्या क्या लिए गए?
देखिए, मीटिंग में जैसे कि आप लोग को ज्ञात होगा कि पूरा झारखंड में जेएसएसयू द्वारा, झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन द्वारा कि 10 मई से 25 मई तक पहला चरण उसके बाद 26 मई से 6 जून तक आपका सेकंड चरण, उसके बाद 8 तारीख से हो गया आपका मशाल जुलूस, 9 और 10, 10 और 11 हो गया आपका पूरा झारखंड पूर्ण रूप से बंदी का ऐलान किया गया है। तो हम लोग का पहला चरण है कि जितने भी हम लोग का dhanbad जिला में, जो कि पूरा झारखंड का आंदोलन है, लेकिन हम लोग फिलहाल अपना dhanbad जिला का हम लोग कर रहे हैं।
जी।
तो हम लोग का dhanbad जिला में छः विधायक आते हैं, एक सांसद आते हैं, तो हम लोग जो कि अपना मूलभूत वोट देके उनको चुने हैं, क्योंकि हम लोग पूर्ण रूप से हर जगह आप लोग को पता ही होगा कि दो साल से हम लोग आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन हम लोग का अभी तक कोई हमको इफेक्ट दिखाई नहीं दे रहा है। पहले भाषा का आंदोलन कर रहे थे, अब हम लोग साठ चालीस का खतियान का आंदोलन कर रहे हैं। हम लोग सिर्फ आंदोलन ही कर रहे हैं, तो हमको पता नहीं, हमको ज्ञात नहीं होता है कि ऐसा हम लोग का विधायक और सांसद हम लोग के लिए कुछ भला कर रहे हैं। तो हम लोग का पहला चरण है कि हम लोग उन उन लोग से अपना सहमति पत्र लेंगे कि आप सिर्फ हम लोग से मीडिया में जाके बोलते हैं कि आप लोग के साथ खड़े हैं या हकीकत में हम लोग के साथ खड़े हैं, तो आपको पेन पेपर के साथ लिखित रूप में हम लोग को देना होगा कि आप वास्तविक रूप में आप हमारे साथ खड़े हैं कि नहीं खड़े हैं।
जी, तो मतलब छह विधायक और एक सांसद।
जी बिल्कुल।
छह विधायक हैं। dhanbad के बारे में बात उठती है, मैं नहीं कह रही हूँ, जो आरोप लगते हैं वो बताती हूँ। कहते हैं कि ज़्यादातर जो है भाजपा, मेन सिटी जो है वो भाजपा का जोन है, और ऐसे में क्या आपको लगता है, क्योंकि कहा जाता है ऐसा कि भाजपा जो है वो थोड़ा सा बिहारियों पर पकड़ रखती है, तो क्या आपको लगता है सहयोग मिलेगा?
अब तो हमको <coughs> हम लोग को तो अभी यहाँ फ़िलहाल हम लोग सहयोग के लिए ही जाएंगे उनसे ये अपेक्षा करके, बाकी उनका मर्जी है क्या करे नहीं करे। अठारह महीना बाद, एक साल बाद उनको भी हम लोग के पास सहयोग के लिए जाना पड़ेगा।
जी।
तो हम लोग को भी फ़िलहाल अभी हम लोग का ज़रूरत है, तो हम लोग को को भी उनके पास जाने की आवश्यकता है। तो हमको नहीं लगता है कि आवश्यकता उनको उनको बिल्कुल एकदम पूर्ण करना चाहिए।
अच्छा ठीक है, मतलब लगता है कि सहयोग मिलेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक चीज़ और जानना चाहूँगी, जैसे आज जो मीटिंग हुई उसमें क्या जेएसएसयू के ही स्टूडेंट्स हैं या जेबीकेएसएस या और किसी पार्टी के लोग भी यहाँ पर हैं?
पूरे झारखंड के छात्र नौजवान आप देख ही रहे हैं कि ये तो एगो बैनर तले हो गया, एगो एगो स्थान हो गया। आंदोलन तो कहीं ना कहीं से आपको स्टार्ट करना ही पड़ेगा। मान लीजिए भाषा और आंदोलन का जैसे हम लोग का बोकारो से शुरू किया गया था, पूरे dhanbad जिला में कोल्हान हो, आपका पलामू हो, उत्तरी छोटा नागपुर हो, पूरे झारखंड में आग लग चुका था।
जी
उसी प्रकार से ये आंदोलन का एगो स्वरूप है जहाँ से हम लोग का रांची राजधानी से शुरू किया गया है और वही हम लोग अभी पटरी में लाने का प्रयास कर रहे हैं।
ठीक है, एक बात और, यहाँ की तो बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन पर्टिकुलरली रांची में ऐसे आरोप लगते रहे हैं, झामुमो और कांग्रेस की गठबंधन वाली सरकार है, ऐसे में कहना है कि जो ये बीच बीच में जो आंदोलन हो रहा है ये कहीं ना कहीं भाजपा की कारस्तानी है, लोग ऐसा सोचते हैं, बहुत से लोग, उनको क्या कहेंगे?
नहीं, हमको तो ऐसा नहीं लग रहा है, क्योंकि आप देखे होंगे कि ज़्यादातर हमको लग रहा है पूरा झारखंड में बीजेपी यहाँ पे अपना रोल निभाया है, बीजेपी यहीं पे शासन किया है। अगर 20 साल 21 साल हुआ है तो 15 साल 18 साल आपको दिखाई देता होगा कि कार्यकाल बीजेपी का ही है।
जी
तो ये हमको नहीं लगता है, ये झारखंड का छात्र नौजवान समझ चुका है, उन लोग जाग चुका है कि हमारा हक अधिकार को माने हनन किया जा रहा है, यहाँ का झारखंड का जो है हक मारी किया जा रहा है, इसीलिए सब सड़क में आंदोलन कर रहे हैं। नहीं तो कोई अपना क्यों नौकरी छोड़ के, अपना रोजगार छोड़ के, अपना पढ़ाई लिखाई छोड़ के यहाँ पे आंदोलन करने आएंगे।
जी जी बिल्कुल। एक चीज़ और, अगर विधायक और सांसदों का साथ नहीं मिलता है तो क्या किया जाएगा?
अगर साथ नहीं मिलता है तो ये खुला चुनौती है कि एक साल आने वाला है, 18 महीना आने वाला है, हम लोग झारखंड बनाना जानते हैं तो झारखंड को चलाना भी जानते हैं। ये हम लोग का चेतावनी है कि समझ ले, हम लोग का dhanbad में 6 विधायक है, एक सांसद है, अगला 18 महीना एक साल आने वाला है, आप लोग मुंह देखने का लायक भी नहीं रहेंगे, यहाँ पे हम बता देते हैं।
चलिए, तो तीर धनुष से स्वागत करेंगे। किसने कहा? सर आइएगा, आइएगा, आगे आइएगा। जी, फिर से एक बार कहिएगा, दर्शक नहीं सुन पाए हैं।
जी, अगर हम लोग आज इतना संघर्ष कर रहे हैं, आज हम लोग के बाद अगर आज सरकार नहीं सुन रही है, आज सुनने के लिए आज तत्पर नहीं है, तो हम लोग आने वाले जो चुनाव है उसके लिए हम लोग तीर धनुष से स्वागत करेंगे। ज़रूरत पड़ेगा तो और कुछ हम लोग तलवार कुछ भी उठा सकते हैं, नहीं होगा तो हम लोग अपना अधिकार को हन क्यों हन देंगे।
जी बिल्कुल, बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 कहिए।
जी।
जी, हम लोग बाध्य हैं, चूँकि झारखंड अलग हुए आज ढाई साल होने वाले हैं, लेकिन आज तक स्थानीय कौन है अभी तक परिभाषित नहीं किया सरकार ने।
जी।
क्या विडम्बना रहा है कि जब तक हम लोग को स्थानीय कौन है परिभाषित नहीं किए तो हम लोग नियोजन की बात कैसे कर पाएंगे।
जी जी
और जब niyojanniti भी बनाई है तो इस प्रकार से बना दीजिए कि, कि भारत के किसी भी राज्य में इस प्रकार की niyojanniti नहीं बना है। संविधान सिर्फ झारखंड के लिए है कि पूरे देश के लिए है?
जी
जो नियम फॉलो झारखंड में होता है वही नियम फॉलो अन्य राज्यों में होता है, तो फिर यहाँ पे इस प्रकार से दोहरी नीति क्यों की गई है?
जी
नहीं नहीं, झारखंड अलग होने का सबसे बड़ा मुद्दा क्या था?
जो हमें मुद्दा मुद्दा था झारखंड या यहाँ का आदिवासी मूलवासी माने की परंपरा यहाँ की पर्व त्यौहार के आधार पर किया गया, लेकिन हमारी पहचान, हमारी संस्कृति सारी चीज़ मिटाने का काम कर रही सरकार ने।
झारखंड अलग होने का सबसे बड़ा मुद्दा क्या था कि यहाँ का आदिवासी, यहाँ का जो मूल निवासी है।
और सरकार को मैंने डिजिटल आंदोलन, फिजिकल आंदोलन पिछले एक साल से आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन सरकार ना जाने कौन क्या दिमाग को बेच के सोई हुई। हम लोग इतने आंदोलन करने के बाद भी यहाँ की जनता की आवाज़ नहीं सुन सुन रही है, तो इसका हम लोग जवाब देंगे। इसका समय नज़दीक है। और मैं चाहता हूँ कि ये सरकार जो की जो नीति है ये कहीं भी न्याय संगत झारखंड के लिए नहीं है, ये नौकरी बेचने का है, ये हमारी माटी का सवाल है। मैंने माटी तो बेच ही चुके हैं यहाँ के लोग, जितने भी I S I P S आते हैं, जो भी नेता हैं वो माने कि I S I P S आते हैं जो कि खनिज संपदा को देखिए तो हाल फ़िलहाल में तो आप देख रहे हैं कि किस प्रकार से न्यूज़ में आ रहा है, लेकिन अब यहाँ के जो स्थानीय नेता हैं वो लोग भी यहाँ की हमारी हक को रखने में माने कि विसफल है, ना जाने क्या है उनकी मंशा है।
जी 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 जी
तो इसका पुरजोर तरीके से जवाब दिया जाएगा। अरे ये गोल्फ ग्राउंड यहाँ शहीदों के वीरों की धरती है, यहीं से झारखंड आंदोलन का भी शुरुआत हुआ था। हमने आंदोलन, ये झारखंड यूँ ही नहीं कोई ताज की कोई ताज नहीं कि किसी ने पहना दिया झारखंड को, इसके लिए हमने अट्ठासी साल तक संघर्ष किया है, अट्ठासी हज़ार लोगों का बलिदान दिया है, उसके बाद झारखंड को प्राप्त किए हैं। तो अगर अपना हक और अधिकार के लिए अगर लड़ना पड़ेगा तो उसके लिए हम लड़ने के लिए तैयार हैं। ये झारखंड का भी नवनिर्माण करना है। अभी तो झारखंड का पैदा हुआ है, पैदा हुए बाईस साल होंगे, लेकिन झारखंड जिस रूप में क्रांतिकारियों ने जिस रूप में देखना चाह रहा था वो रूप नहीं मिल पाया है।
जी
झारखंड में अभी बहुत कुछ करना बाकी है, बहुत कुछ करना बाकी है, क्योंकि अभी झारखंड का जो जो गाड़ के गए हैं, जो लोग शहीदों ने जो जिसका जो सपना था झारखंड का, जो उसका उद्देश्य था झारखंड बनाने का, वो अभी तक पूरा नहीं हो पाया।
बोल। dhanbad.
उसके लिए हम लोग पुरजोर तरीके से कोशिश करेंगे, ये कोशिश कर रहे हैं, अभी भी हम लोग आंदोलन कर रहे हैं और एक उम्मीद है कि एक दिन ज़रूर हम लोग सक्सेस होंगे, सफल होंगे अपने झारखंड के अधिकार को पाने के लिए।
dhanbad है। हाँ? ठीक है আমার কোনো অসুবিধা নেই যা।
अगर हम लोग झारखंड लड़ के ले सकते हैं तो झारखंड के अधिकार को लेने के लिए हम लोग पीछे नहीं हटेंगे। किसी भी तरह से साठ चालीस को नियोजन को हम लोग कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। जब भी होगा हम इसको खारिज करेंगे, जब तक खारिज नहीं करेंगे हम लोग मैंने आंदोलन करने का तरीका अलग अलग होगा, लेकिन आंदोलन जारी रहेगा।
जी बिल्कुल।
थैंक यू.
तो आप सुन रहे हैं, बात पुरानी है लेकिन संघर्ष खत्म कब होगा? क्योंकि झारखंड बना था जब, तब से अब तक केवल संघर्ष चला है और एक नई दास्तान चल रही है अब संघर्ष की। और लोगों से भी बात करेंगे, जुड़ेंगे हम दो मिनट के बाद, तब तक आप बने रहें live indian guard के साथ।